हाँ जी दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ भाई सब बढ़िया होंगे। इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे यूएसए वर्सेस कनाडा के बीच में जो आपको टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का पहला मैच देखने को मिलेगा, इसको डिटेल में कवर करेंगे, वीडियो कंप्लीट वॉच करना। फिर से एक चीज़ क्लियर कर दूँ, ये देखो वार्म अप मैच नहीं खेला जाएगा भाई, ये मेन वर्ल्ड कप का पहला मैच खेला जाएगा जो कि यूएसए वर्सेस कनाडा की टीम्स के बीच में होने वाला है। अब देखो दोनों टीम्स आपको थोड़ा सा नई टीम दिखेगी, ठीक है। इनके प्लेयर के बारे में आपको उतनी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं मिलेगी कि भाई कौन सा प्लेयर बल्लेबाजी में इंपॉर्टेंट हो सकता है, कौन सा प्लेयर आपके लिए गेंदबाजी में इंपॉर्टेंट हो सकता है, तो वो टेंशन आपको बिल्कुल भी नहीं लेनी। बस आप लोग ये वीडियो कंप्लीट देखना, सभी प्लेयर के बारे में आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करवाऊंगा। दोनों टीम्स के साइड से कौन से प्लेयर मोस्ट इंपॉर्टेंट है जो कि आपकी टीम में एक सौ एक परसेंट आने चाहिए, कौन से प्लेयर बल्लेबाजी से इंपॉर्टेंट, कौन से गेंदबाजी से इंपॉर्टेंट, कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की बेस्ट ऑप्शन में कौन से प्लेयर को लेकर चलोगे, ये सारी जिम्मेदारी मेरी रहेगी भाई साहब। आपको एक एक प्लेयर के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिलेगी, बशर्ते आप लोग वीडियो कंप्लीट देखना, इन्फॉर्मेशन आपको कोई भी स्किप नहीं करनी है, ठीक है। तो सभी प्लेयर के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको टोटली प्रोवाइड करवाई जाएगी। सबसे पहले दोस्तों चैनल पर नए होती है सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लेना, आने वाले किसी भी मैच के वीडियोस आपको मिस नहीं करनी। वीडियो पसंद आए दोस्तों वीडियो में बताइए, इन्फॉर्मेशन अगर आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक जरूर से कर देना। Telegram Channel का लिंक आपको नीचे comment सेक्शन में जाओगे, सबसे ऊपर टॉप में पिन comment है, वहां पे मिल जाएगा। सिंपल क्लिक करके आप लोग Telegram Channel जरूर से ज्वाइन कर लेना। कोई भी अपडेट्स होंगे टॉस होने के बाद, फाइनल टीम अगर कोई भी चेंजेस वगैरह करेंगे या फिर जो भी फाइनल टीम रहेगी इस मैच की या फिर किसी भी मैच की जो फाइनल टीम होती है आफ्टर टॉस, आपको Telegram Channel पर अपडेट की जाती है। तो टेलीग्राम से जुड़ना आपका सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। comment सेक्शन में जी सबसे ऊपर पिन comment है, लिंक आपको मिल जाएगा, क्लिक करना और टेलीग्राम को ज्वाइन जरूर से कर लीजिए। यहाँ से बात करते हैं दोस्तों मैच के बारे में। सबसे पहले वेन्यू की बात करते हैं, ग्रैंड प्यारी क्रिकेट स्टेडियम डालास के वेन्यू पे ये मैच खेला जाएगा, मतलब यूएसए के वेन्यू के ऊपर मैचेस खेले जाएंगे। देखो दो वेन्यू, दो स्टेट, दो कंट्री के अंदर ये मैचेस खेले जाएंगे। अगर मैं वर्ल्ड कप की बात करूं, एक तो भाई यूएसए के अंदर, दूसरा खेले जाएंगे वेस्ट इंडीज के अंदर, ठीक है। अब ये जो मैच खेला जाएगा ये मैच खेला जाएगा यूएसए के वेन्यू पे। तो अगर मैं पिच की बात करूं सबसे पहले, जहां पे आपको इतनी इन्फॉर्मेशन नहीं मिलेगी लेकिन मैं आपको प्रोवाइड करवाऊंगा, ठीक है। सबसे पहले इस वेन्यू की खासियत आपको बता दूं, यहाँ पे ना बैटिंग को थोड़ा सा ज्यादा हेल्प रहेगी एज कंपेयर टू गेंदबाजी, ठीक है। अब डिपेंड ये करता है कि दोनों टीम्स में से बल्लेबाजी कौन सी टीम पहले करेगी, मतलब यूएसए पहले बल्लेबाजी करेगी या फिर कनाडा की टीम पहले बल्लेबाजी करेगी। और दोनों टीम्स का मैं कंपैरिजन करूं तो एक चीज आपको क्लियर कर दूं, यूएसए की जो टीम रहेगी वो कनाडा के कंपैरिजन में ज्यादा बेहतर और ज्यादा स्ट्रॉन्ग टीम रहेगी। मतलब इस मैच में विन करने के सत्तर से अस्सी परसेंट जो चांसेस रहेंगे वो यूएसए की टीम के रहेंगे। मतलब आप लोग जो मैक्सिमम प्लेस बैक करोगे वो यूएसए की टीम के करोगे। अब विकेट की बात करते हैं दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको बताया कि यहाँ का जो विकेट है वो बल्लेबाजों को हेल्प करेगा। क्यों हेल्प करेगा उसका रीजन बता दूं। यहाँ पे देखो जो वार्म अप मैचेस खेले गए ना, वहां पे चार मैचेस खेले जाने थे, लेकिन उन चारों वार्म अप मैचेस में से इस वेन्यू पे ना सिर्फ एक ही मैच कंप्लीट हुआ था। उस मैच में कितना स्कोर बना वो आपको बता दूं। वो मैच खेला गया था कनाडा वर्सेस नेपाल की टीम्स के बीच में, जहां पे कनाडा की टीम ने एक सौ तिरासी रन करते फर्स्ट बल्लेबाजी में, और सेकंड बल्लेबाजी में नेपाल की जो टीम थी दोस्तों वो पूरी टीम एक सौ बीस के स्कोर पे ऑल आउट होके गई थी, ठीक है। तो आप लोग ये कह पाओगे कि देखो कनाडा की टीम ने बढ़िया बल्लेबाजी करी तो मतलब डेफिनेटली विकेट में कोई कमी नहीं थी।
अब नेपाल की टीम अगर उस लेवल का परफॉर्मेंस नहीं कर पाई तो भाई साहब उनकी बल्लेबाजी खराब है, विकेट में कोई कमी नहीं थी, ठीक है। लेकिन ये जो मैच खेला जाएगा कनाडा का, ये देखो यूएसए के साथ में खेला जाएगा और यूएसए की टीम थोड़ा ज़्यादा स्टेबल और ज़्यादा बेहतर टीम रहेगी कनाडा के कंपेरिजन में। तो ये चीज़ ध्यान में रखना, हाई चांस रहेंगे यूएसए के मैच को विन करने के, बैटिंग सरफेस रहेगा। कम से कम मैं आपको ये बोलूँ, अगर यूएसए की टीम इस मैच में पहले बल्लेबाजी करेगी ना तो आप लोग 160 से 170 का स्कोर तो मान के चलो, ठीक है। इतना स्कोर यूएसए की टीम डेफिनेटली कर सकती है। लेकिन कनाडा की जो टीम है जब वो पहले बल्लेबाजी करेगी इस मैच में तो उनका स्कोर घट के चला जाएगा भाई ऑलमोस्ट 140 150 तक, ठीक है। मैक्सिमम टू मैक्सिमम 10-15 रन देखो ऊपर नीचे हो सकते हैं, वो एक अलग चीज़ है, बट की 150 के अंडर शायद आपको कनाडा सिमटती हुई दिख जाए, चाहे वो पहले बल्लेबाजी की बात हो या फिर सेकंड बल्लेबाजी की बात हो, दोनों तरीके से आपका टीम सिलेक्शन अलग हो जाएगा, ये ध्यान रखना, ठीक है। यहाँ पे बात करें फास्ट और स्पिन की, तो पिछले 10 मैचेस में आपने एक चीज़ नोटिस करी होगी इस वेन्यू पे, जो फास्ट बॉलर है उन्होंने देखो 53 यानी कि तिरपन विकेट लिए और स्पिन गेंदबाज केवल 30 विकेट निकाल पाए हैं। मतलब कहीं ना कहीं जो फास्ट बॉलिंग रही है वो स्पिन के मुकाबले थोड़ा ज़्यादा बेहतर परफॉर्म यहाँ पे कर पाई है। लेकिन आप लोग स्पिन गेंदबाजी में भी इंपॉर्टेंट प्लेयर्स मिलेंगे आपको कुछ, वो आगे वीडियो में बताऊंगा जब हम लोग टीम सिलेक्शन करेंगे कौन से स्पिन गेंदबाज इंपॉर्टेंट और किसके साथ में आप लोग जाओगे, ठीक है। उसके बाद में नीचे आएंगे, हेड टू हेड की बात करते हैं दोस्तों, सात मैचेस खेले गए दोनों टीम्स के बीच में पिछले पांच साल में, चार यूएसए दो कनाडा ने विन करे। इसलिए मैंने स्टार्टिंग में आपको बोल दिया कि यूएसए की जो टीम रहेगी वो थोड़ा ज़्यादा फेवरेट टीम रहेगी एज कंपेरिजन टू कनाडा, ठीक है। ये आप लोग थोड़ा सा ध्यान में रखना। बाकी पिछले पांच मैच की फॉर्म भी देखोगे तो यूएसए अपने चार मैचेस वोन करके आई है, जबकि कनाडा पिछले पांच टी ट्वेंटी में सिर्फ अपना एक ही मैच वोन कर पाई है। फिर से क्लियर कर दूं, यूएसए मेरे अकॉर्डिंग फेवरेट रहेगी। मैक्सिमम प्लेयर चाहे आप लोग छह पिक करो, सात करो, आठ करो, जो भी करो, लेकिन मैक्सिमम जो प्लेयर रहेंगे वो आपकी टीम में यूएसए की साइड से आने चाहिए, ठीक है। कनाडा की साइड से मोस्ट इंपॉर्टेंट कौन से प्लेयर रहेंगे, टीम सिलेक्शन करेंगे तब बता दूंगा, ठीक है। अभी चलते हैं टीम सिलेक्शन पे, सीधा आएंगे विकेट कीपिंग सेक्शन में। पहली ऑप्शन मोनाक पटेल, दूसरी ऑप्शन एक गोस की रहेगी और तीसरी रहेगी भाई एस मोवा की। देखो मोवा का बैटिंग ऑर्डर जाएगा नीचे, तो मोवा को अभी आप लोग अपनी स्मॉल लीग की टीम से तो कतई अवॉइड कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। बात आएगी मोनाक पटेल की, ये देखो बहुत ही ज़्यादा टैलेंटेड प्लेयर है और रिसेंटली इसकी जो फॉर्म रही है ना बंदे की वो भी काफ़ी बढ़िया रही है, ठीक है। इवन अभी अगर आपने देखे होंगे भाई ये जो मैचेस खेले गए थे वार्मअप के, वहां पे भी ठीक ठाक परफॉर्मेंस थी, लेकिन उससे पहले बांग्लादेश के साथ में टी ट्वेंटी सीरीज खेली थी यूएसए की टीम ने। अगर मैं उस सीरीज की बात करूं तो दो मैच में बल्लेबाजी करके मोनाक पटेल ने देखो चौवन रन करे थे, जहां पे एक मैच में अड़तीस गेंद में बयालीस रन की पारी थी। अब आप लोग एक चीज सोचो भाई, कनाडा की गेंदबाजी और बांग्लादेश की गेंदबाजी में तो कोई कंपैरिजन हो ही नहीं सकता, क्योंकि कनाडा के कंपैरिजन में तो बांग्लादेश की गेंदबाजी कहीं ज़्यादा अप लेवल की आपको मिलेगी। और वहां पे भी एक मैच में मोनाक पटेल बयालीस रन की बढ़िया पारी खेल के आए, जहां पे मुस्तफिजुर रहमान की बात कर ले या फिर बात कर ले भाई हम तस्कीन अहमद जैसे प्लेयर्स की, ठीक है, शोरीफुल इस्लाम की बात कर ले, तो उन क्वालिटी गेंदबाजों के सामने भी मोनाक ने अच्छी बल्लेबाजी करी थी और अच्छे रन करे थे। तो भाई कनाडा के गेंदबाजों के सामने तो कहीं बेहतर परफॉर्मेंस ये कर सकते हैं। तो इंपॉर्टेंट प्लेयर है, कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की अच्छी चॉइस है, अगर आप लोग डिफरेंशियल में भी ट्राई करना चाहो तो कर सकते हो। उसके बाद में देखो ए घोष जो कि वन डाउन बल्लेबाजी करेंगे, मोनाक पटेल ऊपर आएंगे यानी कि ओपन करेंगे, ये ध्यान रखना, ठीक है। ए घोष जो कि वन डाउन बल्लेबाजी करेंगे, ठीक है।
उतने मुझे कुछ खास प्लेयर नहीं दिखे, लेकिन कनाडा की टीम के सामने कहीं ना कहीं एक बड़ा रोल प्ले कर सकते हैं। सिलेक्शन देखो कि केवल चौबीस परसेंट है, बट स्टार लगा लेना, डिफरेंशियल पिक में बहुत बढ़िया काम आएगा, उतना खराब प्लेयर नहीं है, लेकिन कनाडा की गेंदबाजी के सामने उम्मीद कर सकते हैं हम लोग कि भाई अगर तीस पैंतीस रन की भी एक पारी खेल के दे जाए ना तो वो तीस पैंतीस रन इनके अपने बहुत काम आ जाएंगे। तो अगर आप लोग यूनिक पिक में उठाना चाहो एक गोस के साथ में जा सकते हो। बाकी एस मोवा को मैं फिलहाल उतना प्रेफर नहीं करूंगा, थोड़ा सा नीचे बल्लेबाजी करेंगे, उतने मुझे कुछ खास नहीं लगते बाकी प्लेयर के कंपेरिजन में देखा जाएगा तो, ठीक है। Batting section A Jones most important player, star मार लो, कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की एक अच्छी चॉइस आपके लिए रहेगा, गलती से भी ड्रॉ मत करना भाई, तगड़ा हार्ड हिटर प्लेयर आपको मिल जाएगा। सेकंड डाउन पे बल्लेबाजी करने आएगा। अब इनके अगर मैं आंकड़ों की बात करूं तो सबसे पहले बांग्लादेश के साथ में अभी रिसेंटली जो टी ट्वेंटी सीरीज खेली, तीन इनिंग के अंदर इकतालीस रन थे, ठीक ठाक पारी, एक मैच में आए थे चौंतीस गेंद में पैंतीस रन, ठीक है, बढ़िया प्लेयर है, नो डाउट आप लोग जरूर टीम में बैक करोगे। कनाडा और यूएसए के बीच में देखो टी ट्वेंटी मैचेस हुए थे दो हज़ार चौबीस में, वहां पे चार मैच के अंदर ये केवल चौवन रन कर पाए थे, मतलब वहां उतनी बढ़िया फॉर्म नहीं थी, बट एक मैच में वहां पे भी बीस गेंद में चौंतीस रन की पारी इन्होंने खेली थी, तो काफी बढ़िया प्लेयर है, जरूर बैक करोगे। ऊपर बल्लेबाजी करेंगे, सबसे बड़ा प्लस पॉइंट। दूसरी चीज, कनाडा की टीम का कोई भरोसा नहीं कितने रन करे, हो सकता है यूएसए के नीचे वाले प्लेयर की बल्लेबाजी ना आए तो आप लोग नीचे वाले प्लेयर्स को बैक करके करोगे क्या, तो उस केस में क्या कि यूएसए के जो टॉप ऑर्डर के बल्लेबाज हैं एटलीस्ट टॉप के चार से पांच वो इंपॉर्टेंट रहेंगे, ये ध्यान रखना। और ये छोटी छोटी जो टिप रहेगी ना ये आपके बहुत काम आएगी, और ऐसी टिप आपको कोई भी नहीं बताएगा जो अभी मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। उसके बाद में डी बाजवा, इसके ऊपर स्टार लगा लो भाई। देखो कनाडा की टीम की साइड से सबसे टैलेंटेड जो प्लेयर आपको मिले, देखो इनसे भी टैलेंटेड है, लेकिन अगर मैं बल्लेबाजी की बात करूँ तो बहुत ही बढ़िया प्लेयर आपको मिल जाएगा, जरूर अपनी टीम में बैक करो। अब इनकी बात करते हैं एक बार इनके रिसेंट फॉर्म की। देखो सबसे पहले अगर मैं टी ट्वेंटी की बात करूँगा, टी ट्वेंटी मैच है तो टी ट्वेंटी ही हम लोग बात करेंगे। T twenty world cup warm up एक ही मैच खेला, तीन रन करे, छोड़ दो, कोई खास नहीं है। कनाडा और यूएसए के बीच में टी ट्वेंटी सीरीज खेली गई थी, मतलब कनाडा यूएसए इन्हीं दोनों टीम्स के बीच में अभी दो हज़ार चौबीस के अंदर, ठीक है, अप्रैल के मंथ में खेली गई थी, जहाँ पे तीन इनिंग में नवासी यानी कि नवासी रन करते, एक मैच में तैंतीस रन की पारी खेली थी, एक मैच में बावन रन करते। क्यों इंपॉर्टेंट है अब आप लोग समझ पाओगे। सो मैं यहाँ से बैक करूंगा डी बाजवा को। एक आध मैचेस में बंदा फ्लॉप भी जा सकता है, देखो कोई इशू नहीं हो सकता है इस मैच में ना चले, अगले किसी मैच में परफॉर्मेंस कर दे, बट प्लेयर की वैल्यू आपको समझनी है कि वो प्लेयर किस लेवल का है। तो इस वजह से मैंने आपको बताया कि भाई D Bajwa most important player है, जरूर बैक कर लेना। उसके बाद में देखो रोने के साथ में जाना चाहो जा सकते हो, फिलहाल मैं प्रेफर नहीं करूंगा। एक बार थोड़ा नीचे आएंगे, ए जॉनसन तगड़ा हार्ड हिटर प्लेयर, स्टार मार लो, तेजी से रन करेगा, या तो विकेट चला जाएगा अर्ली या फिर भाई तगड़े रन्स मार के जाएगा, ये ध्यान में रखना। टी ट्वेंटी आंकड़ों की बात करें, एक वार्म अप मैच में दस रन करते, उसको हटा दो, कोई दिक्कत नहीं है। अगर बात करें कनाडा यूएसए के टी ट्वेंटी सीरीज की, वहां पे चार इनिंग में एक सौ चौबीस रन करे थे टोटल, ठीक है, इकतीस का एवरेज था, एक मैच में तैंतीस करे थे, एक मैच में चौहत्तर रन मात्र चालीस गेंद में। क्यों इंपॉर्टेंट होंगे अब आप लोग समझ पाओगे, इसलिए आपको बोला तगड़ा हार्ड हिटर प्लेयर, ओपनिंग बल्लेबाजी ये ध्यान में रखो, डिफरेंशियल पिक बहुत बढ़िया, चौहत्तर परसेंट सिलेक्शन, बिल्कुल ये बंदा डिजर्व करके चलेगा, ठीक है। यहाँ से हटा दो मुके एम कुमार को, उनके चांसेस कम रहेंगे खेलने के। किटोन देखो सिलेक्शन तेरह परसेंट है, लेकिन ये player differential and Daniwal differential, ये दो प्लेयर पे स्टार मार लो ना, ठीक है, जिनका सिलेक्शन कम है, लेकिन ये मोस्ट इंपॉर्टेंट प्लेयर है कनाडा की टीम के। चले ना चले यार एक अलग चीज़ रहेगी, बट ये प्लेयर मोस्ट इंपॉर्टेंट है बल्लेबाजी के अंदर और इनको रन करने पड़ेंगे अगर कनाडा की टीम को अच्छे रन करने हैं। सबसे पहले मैं बात करूंगा धालीवाल की। देखो धालीवाल का जो बैटिंग ऑर्डर रहेगा वो हो सकता है टीम या तो इनके साथ में ओपन करवा ले या फिर वन डाउन या फिर सेकंड डाउन भी बल्लेबाजी करवा सकती है। बट बात करते हैं इनकी रिसेंट फॉर्म की। सबसे पहले T twenty world cup warm up एक मैच बत्तीस रन करे, उसके बाद में कनाडा और यूएसए वही टी ट्वेंटी सीरीज आएगी निकल के, वहाँ कुछ खास नहीं था, दो मैच में छह ही रन थे, ठीक है। उससे पहले सीडब्ल्यूसी लीग खेली गई थी, वहाँ पे चार में इकतीस करे थे, वो भी कुछ खास नहीं था। कनाडा नेपाल के बीच में सीरीज हुई थी, वहाँ पे बढ़िया रन मारे थे, तीन इनिंग में एक सौ दो रन, ठीक है, एक मैच पचास, एक मैच फोर्टी सिक्स रन, बढ़िया जो है वो सीरीज इनकी गई थी। तो क्यों धालीवाल डिफरेंशियल रहेंगे ये ध्यान रखना। अब बात करते हैं दोस्तों अगले प्लेयर जो रहेंगे किर्टोन। किर्टोन के बारे में भी ज़्यादा किसी को इन्फॉर्मेशन नहीं मिलेगी, ठीक है, लेकिन अब आपको पूरे स्टैट्स मिलेंगे सभी प्लेयर के, सबकी रिसेंट फॉर्म बताऊंगा, कोई दिक्कत नहीं है। सबसे पहले बात करते हैं भाई यहाँ पे किर्टोन की वार्म अप मैच की। एक मैच खेला था, बावन रन की पारी आई थी, बहुत ही बढ़िया पारी थी नेपाल के अगेंस्ट, और नेपाल की टीम जो है इतनी हल्की टीम नहीं है। उसके बाद में कनाडा यूएसए के बीच में सीरीज हुई, चार मैच में इक्यानवे रन करे, ठीक है, वो भी सीरीज इनकी बढ़िया गई थी। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के फाइनल जो हुए थे वहाँ पे बात करूँ, पाँच इनिंग में अट्ठानवे रन थे, उतने कुछ खास नहीं थे, बट ठीक ठाक परफॉर्मेंस थी। तो किर्टोन आपके लिए डिफरेंशियल बहुत बढ़िया एंड धालीवाल डिफरेंशियल स्टार लगा लेना। उसके बाद में नीचे आओगे पेसिंग के ऑप्शन रही है जो कि रहेंगे भाई प्रागत सिंह। देखो कनाडा की टीम में ना हर एक प्लेयर उतना आपको उस लेवल की बल्लेबाजी नहीं दे सकता, लेकिन फिर भी जो इंपॉर्टेंट है उनके साथ मैं बात करूंगा। प्रागत की बात करें, वार्म अप के अंदर एक मैच में तेरह करे थे। उसके बाद में अगर बात करें कनाडा यूएसए की सीरीज, चार मैच में बासठ रन करे थे। गेंदबाजी की बात करूंगा, ये गेंदबाजी भी कर सकते हैं, वार्म अप मैच में एक विकेट इनके नाम भी था। तो डिफरेंशियल में आपको तीन ऑप्शंस मिलेंगे। सबसे पहले किर्टोन, धालीवाल और प्रागत, तीन डिफरेंशियल बेस्ट ऑप्शन, जिनमें सबसे बेस्ट किर्टोन, उसके बाद में धालीवाल, फिर आपको अगर ट्राई करना तो प्रागत को ट्राई करो, ये चॉइस आपकी रहेगी। नीचे आएंगे तो कुछ खास ऑप्शंस नहीं है। आर पठान लेना चाहो ले सकते हो, छोड़ के चलो, फिलहाल मैं उतना प्रेफर नहीं करूंगा। ऑलराउंडर सेक्शन, मोस्ट सेक्शन यानी कि most important section, Corey Anderson, यहाँ से भैया एस टेलर, यहाँ से आपके पास में एस वैन स्कैल्वो रहेंगे, एस जफर रहेंगे। चार प्लेयर के ऊपर स्टार मार लो, चारों player most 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 important आपकी स्मॉल लीग की टीम में डायरेक्ट आएंगे। कोरी एंडरसन जो कि पहले खेलते थे न्यूजीलैंड की टीम के लिए, अब खेलते भाई यहाँ पे यूएसए की टीम के लिए। मिडल ऑर्डर के बल्लेबाज, लेफ्ट हैंडेड बल्लेबाज, तगड़ी हार्ड हिटिंग प्लस भाई गेंदबाजी में प्रॉपर चार ओवर मिल सकते हैं। टीम करवाई तो, ना करवाई तो एक अलग चीज़ है, बट कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की बहुत ही बढ़िया चॉइस है, स्टार मार के चलना। उसके बाद में एस टेलर, ओपनिंग बल्लेबाज प्लस चार ओवर गेंदबाजी दे सकते हैं, ठीक है, तगड़े हार्ड हिटर प्लेयर, ओपन करेंगे, छह ओवर के पावर प्ले का पूरा बेनिफिट उठाएंगे, कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी डिजर्व करेंगे, स्टार लगा लो, ठीक है। उसके बाद में एस वन स्कैलवैक की बात करें, बल्लेबाजी थोड़ा सा नीचे करेंगे लेकिन गेंदबाजी से मोस्ट इंपॉर्टेंट है, स्टार लगा के चलो। इनके एक बार आपको मैं थोड़ा सा स्टैट्स भी बता दूं, इनके जो रिसेंट फॉर्म वगैरह रही है उसके बारे में डिस्कशन करते हैं। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूँ यहाँ से देखो स्कैलवोक की, तो स्कैलवोक की अगर हम लोग बात करेंगे तो यहाँ से मैं इनके स्टैट्स एक बार आपको मैं निकाल के बता देता हूँ भाई। सबसे पहले बात करते हैं इनकी गेंदबाजी की। बांग्लादेश और यूएसए के बीच में सीरीज हुई, दो मैच में दो विकेट इनके नाम थे। गेंदबाजी से इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखा, ठीक है। चार मैच में छह विकेट निकाले थे कनाडा और यूएसए के बीच में जो टी ट्वेंटी सीरीज खेली गई थी रिसेंटली, उसके अंदर एमएलसी के अंदर खेले थे, एमएलसी लीग के अंदर, वहाँ पे एक मैच में एक विकेट इनके नाम था। तो बढ़िया गेंदबाज है। बल्लेबाजी आएगी श्योरिटी के साथ में बैकअप आपको मिल जाएगा, उसमें चीज़ में कोई दिक्कत नहीं है, तो ये ध्यान में रखो, ठीक है। इस वजह से ये इंपॉर्टेंट रहेंगे। उसके बाद में साद बिन जफर जो की टीम के कैप्टन भी रहेंगे कनाडा की साइड से, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्लेयर है, स्टार मार के चलना। और आप लोग चाहो इस मैच में अपनी टीम में भी कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी कर सकते हो। बल्लेबाजी गेंदबाजी दोनों आपको मिल जाएगी, ठीक है। वार्म अप में तो उतना कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं था, लेकिन Canada USA T twenty series चार मैच में अठहत्तर रन करे थे। गेंदबाजी की अगर मैं बात करूंगा तो कनाडा यूएसए के बीच में सीरीज हुई, वहां पे चार मैच में पांच विकेट थे। बढ़िया गेंदबाजी बढ़िया बल्लेबाजी, क्यों इंपॉर्टेंट है, क्यों कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी का अच्छा विकल्प अब आप लोग समझ पाओगे। तो यहाँ से ये चार प्लेयर आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेंगे जो कि आपको बता दिया। उसके बाद में देखो हेलेगर एक बढ़िया गेंदबाज आपको मिल जाएगा कनाडा की साइड से, लेना चाहो ले लो, इनकी जगह आपने अदर ऑप्शंस रख रखी है, कोई दिक्कत नहीं, अगर छोड़ना चाहो तो छोड़ भी सकते हो। बाकी मेरा काम है भाई आपको सभी प्लेयर के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करवाना। अभी वार्म अप मैच खेला गया था, वहां पे देखोगे हेलेगर ने एक मैच में चार विकेट निकाले थे, ध्यान में रखो बढ़िया फॉर्म थी, ठीक है। कनाडा यूएसए के बीच में सीरीज हुई, चार मैच में चार विकेट वहां पे निकाले। उससे पहले देखोगे सीडब्ल्यूसी जो लीग खेली गई थी वहां पे चार मैच में नौ विकेट इनके नाम थे। तो ये थोड़ा सा ध्यान में रखना, जो रिसेंट फॉर्म रही है ना वो इनकी काफ़ी बढ़िया रही है। अगर मैं बात करूँ T twenty W C A R final जो दो हज़ार तेईस के सीजन खेले गए थे उसके अंदर चार मैच में कोई विकेट नहीं था, लेकिन पिछले तीन सीरीज इनकी बहुत बढ़िया गई है। सो यहाँ से अट्ठारह percent selection differential choice grand league की टीम में जरूर से ट्राई कर सकते हो। बॉलिंग सेक्शन के अंदर हरमीत सिंह बल्लेबाजी गेंदबाजी स्पिन में चार ओवर इंपॉर्टेंट प्लेयर, तगड़ी हार्ड हिटिंग कर सकते हैं, बल्लेबाजी आएगी। उसके बाद में नेट्रा वेलकर जो कि यूएसए की साइड से मोस्ट इंपॉर्टेंट गेंदबाज, कलीम सना रहेंगे यहाँ से भाई कनाडा की साइड से मोस्ट इंपॉर्टेंट। इनके बाद में देखो एक प्लेयर जिसका सिलेक्शन कम है लेकिन वो गेंदबाज बहुत बढ़िया है, अली खान भाई सब स्टार मार लो, बहुत ही बढ़िया गेंदबाज है। यूएसए पहले गेंदबाजी करे ना अपनी टीम में जरूर से बैक करना, ध्यान रखना। Most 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 important player है गेंदबाजी में, ठीक है। विकेट मिले ना मिले इस मैच में अलग चीज़ है, लेकिन आने वाले मैचेस में मैं आपको गारंटी के साथ कह सकता हूँ ये जो बंदा है ना आपको बढ़िया परफॉर्मेंस करता हुआ श्योरिटी के साथ में दिखेगा, अवॉइड नहीं कर सकते। अली खान बीस परसेंट सिलेक्शन बहुत ही बढ़िया यूनिक ऑप्शन है भाई, जरूर ट्राई करना, ठीक है। इनकी रिसेंट फॉर्म की बात करूँ, बांग्लादेश के साथ में यूएसए ने सीरीज खेली टी ट्वेंटी, दो मैच में चार विकेट थे बांग्लादेश के सामने भी, तो सोच पाओगे सामने तो फिर भी कनाडा रहेगी। सात मैच में आठ विकेट थे। अभी अगर मैं रिसेंटली बात करूँ I L T twenty के अंदर, सीपीएल के अंदर ये खेल चुके, नौ मैच में आठ विकेट वहाँ पे थे, तो बंदे में कोई कमी नहीं है भाई साहब, जरूर ट्राई करना। अली खान को एक मोस्ट इंपॉर्टेंट प्लेयर आपको मिलेगा। उसके बाद में नीचे आओगे तो गोल्डन की ऑप्शन आपके पास में रहेगी, ये भी काफ़ी अच्छे गेंदबाज है, इनके साथ में जाना चाहो तो भाई साहब ट्राई कर सकते हो कनाडा की साइड से, लेकिन अली खान मेरे हिसाब से ज़्यादा बेहतर विकल्प है। यहाँ से देखो कलीम सना भी एक मस्ट इंपॉर्टेंट गेंदबाज आपको मिलेगा, बट उसके लिए फिर आपको या तो ऑलराउंडर सेक्शन से कोई प्लेयर ड्रॉप करना पड़ेगा या फिर भैया डी बाजवा ए जोन्स में से कोई प्लेयर सो ए जॉनसन में से कोई प्लेयर आपको बाहर करके फिर आप लोग यहाँ से ले सकते हो किसको, के सना को। लेकिन के सना को तभी बैक करना जब कनाडा की team पहले गेंदबाजी करने उतरे, ठीक है। फिलहाल मैं जॉनसन को ही रखूंगा। तो मेरी अब जो ग्यारह प्लेयर की team है वो तो बन के क्रिएट हो चुकी है, जो कि मैं आपको यहाँ से दिखा देता हूँ। आप लोग देख पाओगे मेरी team में ग्यारह प्लेयर आ चुके हैं। मैक्सिमम प्लेयर मैंने पिक करी यूएसए के साइड से, जो कि मैं आपको वीडियो के स्टार्टिंग में भी बोल चुका था। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की बात करेंगे, कोरी एंडरसन, एस टेलर दो आपके लिए बेस्ट विकल्प, यहाँ से भैया एस जफर आपके लिए तीसरी बेस्ट ऑप्शन, ठीक है। गेंदबाजी के अंदर यूनिक आपको बता दूं, यूनिक में ट्राई करो अली खान को, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्लेयर है, डिफरेंशियल चॉइस बहुत बढ़िया, बीस परसेंट सिलेक्शन है, शायद मैच स्टार्ट हो तब तक वो बीस सिलेक्शन जो है वो तीस पैंतीस चालीस परसेंट भी जा सकता है, लेकिन बढ़िया गेंदबाज आपको मिलेगा, डिफरेंशियली ट्राई जरूर से करके चलना। बाकी कोरी एंडरसन, एस टेलर, साद बिन जफर ये आपके लिए सेफ ऑप्शन है कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी की। तो इनमें से किसी को भी कैप्टन वाइस कैप्टन रखो, चॉइस आपकी है। एक से दो चेंजेस अगर इस team में करने पड़ेंगे टॉस होने के बाद आपको टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा, comment सेक्शन में लिंक का फटाफट जाके ज्वाइन कर लेना। उम्मीद करता हूं दोस्तों वीडियो आपने कंप्लीट वॉच किया होगा। भाई पसंद आया तो यार वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल भी आप लोग जरूर से ऑन कर लेना। आने वाले किसी भी मैच की वीडियोज़ आपको मिस नहीं करने। मिलते हैं दोस्तों अगले मैच की वीडियो में। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग इस मैच में एक बढ़िया team सिलेक्शन करोगे और आपकी team अच्छा परफॉर्म जरूर करेगी।